झारखंड से दिल्ली जा रही ट्रेन के लोको पायलट ने अचानक ब्रेक लगा दिया, जिससे ट्रेन में तेज झटका लगा और झटका लगने से दो यात्रियों की मौत हो गई। चलिए जानते हैं आखिर क्यों लोको पायलट ने अचानक ब्रेक लगा दिया। इससे पहले वीडियो को एक लाइक कर देना दोस्त, ऐसे और रेलवे से अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। झारखंड के कोडरमा जिले में ओवरहेड बिजली की तार टूटने के कारण एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दिल्ली जा रही ट्रेन को अचानक रोका गया, जिससे गाड़ी में झटका लगा और दो लोगों की मौत हो गई। इलेक्ट्रिक ट्रेनों को बिजली देने के लिए ओवरहेड रेलवे केवल पच्चीस हज़ार वोल्ट का वोल्टेज ले जाता है। यह आपके घर में उपयोग की जाने वाली बिजली से लगभग सौ गुना अधिक शक्तिशाली है, जो मात्र पाँच मिनट में पूरे ट्रेन को जलाकर राख कर सकता था। लेकिन ट्रेन के कोच को कुछ इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि वह अंदर से लगभग विद्युत का कुचालक हो जाता है और ओवरहेड तार को भी कुछ इसी तरह से डिजाइन किया जाता है कि टूटने के बाद बिजली का सप्लाई बंद हो जाता है। अगर ऐसा नहीं होता तो कुछ ही क्षण में सभी यात्रियों की मौत हो। आखिर क्यों दो हज़ार तेईस में इतना रेल हादसा देखने को मिल रहा है?